एक कुंडली सौ समाधान, देश की हर ज्योतिषीय पद्धति के समावेश के साथ संपूर्ण, आकर्षक और सबसे सटीक astrosage बृहत कुंडली आज अभी लें, क्योंकि भविष्य में ही छिपे हैं जीवन के संकेत।
जय श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का दुनिया के नंबर वन ज्योतिष यूट्यूब चैनल astrosage tv पर। हर हफ्ते की तरह मैं नेहा राजपूत आपके सामने हाजिर हूं लेकर साप्ताहिक राशिफल। इस वीडियो में बात करेंगे 22 जून से 28 जून तक के साप्ताहिक राशिफल के बारे में और जानेंगे कि इस हफ्ते कौन-कौन से ग्रह गोचर कर रहे हैं, कौन-कौन से तीज त्योहार आ रहे हैं, आपकी राशि के लिए आपको कौन से वो उपाय हैं जो करने चाहिए ताकि आपका आने वाला सप्ताह और ज्यादा सुंदर बन सके। ये जानकारी जो हम आपको देंगे इससे आपके आने वाले हफ्ते की प्लानिंग जो है उसमें काफी मदद मिलेगी, क्योंकि हम आपको विस्तार से बताएंगे कि चंद्रमा के गोचर से और बाकी ग्रहों के गोचर से आपके जीवन पर इस हफ्ते क्या प्रभाव पड़ने वाला है। इस जानकारी के द्वारा आप अपने करियर, प्रेम, वैवाहिक जीवन, पारिवारिक जीवन, आर्थिक हर जीवन से, जीवन के हर क्षेत्र से जुड़े सभी सवालों के जवाब पा सकेंगे। तो चलिए ज्यादा समय नहीं लेते हैं और शुरुआत करते हैं 22 जून से 28 जून तक के साप्ताहिक राशिफल की। सबसे पहले जानेंगे हिंदू पंचांग के बारे में। हिंदू पंचांग की गणना के अनुसार इस सप्ताह की शुरुआत शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि यानी 22 जून सोमवार से हो रही है, जबकि इस सप्ताह का अंत शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि यानी 28 जून रविवार को होगा। हिंदू पंचांग के अनुसार इस सप्ताह 23 जून मंगलवार से जगन्नाथ रथ यात्रा की शुरुआत होगी। जगन्नाथ रथ यात्रा की हमारे सभी पाठकों को ढेर सारी शुभकामनाएं, जो भी तीज त्योहार आ रहे हैं उनकी ढेर सारी शुभकामनाएं। आगे बढ़ते हैं, बात करें अगर ग्रहों के गोचर की तो इस सप्ताह चंद्रदेव ही केवल गोचर कर रहे हैं, किसी भी बड़े ग्रह का गोचर इस सप्ताह नहीं होगा। ऐसे में आपकी राशि पर केवल चंद्रदेव के गोचर का ही प्रभाव पड़ने वाला है। अब बात करते हैं शेयर मार्केट की। इस हफ्ते शेयर बाजार का हाल क्या रहेगा ये जल्दी से जान लेते हैं। इस हफ्ते की शेयर बाजार भविष्यवाणी के अनुसार सूर्यदेव शुक्र के साथ वृषभ राशि में विराजमान रहेंगे, वहीं बुध और राहु मिथुन राशि में स्थित होंगे। कुल मिलाकर देखा जाए तो इस सप्ताह खाद्य तेलों, बुलियन, कपास, कपड़ा, एफएमसीजी और कच्चे तेल के शेयरों की मांग में तेजी देखी जाएगी और शेयर बाजार में लंबे समय तक निवेश करके मुनाफा कमाने वाले व्यापारियों को लाभ मिल सकता है। बाकी कोरोना की वजह से थोड़ी बहुत वो जो है आपको उठा पटक जो है बाजार में देखने को मिलेगी, तो इसीलिए कुछ चीजें जो है बदल भी सकती हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं उस सेगमेंट की जो आपको बहुत ही पसंद है, जन्मदिन विशेष। यानी इस हफ्ते 22 जून से 28 जून के बीच किन किन नामचीन हस्तियों का जन्मदिन आता है। सबसे पहले अगर बात करें तो हफ्ते की शुरुआत में यानी 23 जून को बॉलीवुड की मशहूर कलाकार राज बब्बर का जन्मदिन है। 25 जून को एक्टर आफ्ताब शिवदसानी का जन्मदिन है। 25 जून को ही हिंदी फिल्मों की प्रसिद्ध अभिनेत्री करिश्मा कपूर का जन्मदिन है। 26 जून को अभिनेता अर्जुन का जन्मदिन है। तो astrosage की तरफ से इन सभी कलाकारों को जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। अगर आप इनमें से किसी के फैन हैं और आपको जो है इनकी कुंडली जाननी है तो आप हमारे वेबसाइट www.astrosage.com पर जरूर विजिट करें। साथ ही इसके अलावा जो हमने आपको बोला जगन्नाथ रथ यात्रा, उसके बारे में जितने भी तीज त्योहार हैं, जितने भी गोचर होते हैं, उन सभी की जानकारी के लिए आप जो है हमारे वेबसाइट www.astrosage.com पर विजिट करें। कह सकते हैं ज्योतिष का एक जो है पूरा लेखा जोखा आपको वहां मिलेगा, पूरी तरीके से हर जानकारी विस्तार से वहां दी जाती है, तो आप विजिट कर सकते हैं हमारे वेबसाइट पर। चलिए, यह तो जानकारी हो गई कॉमन जो इस हफ्ते होने वाली है। अब ज्यादा समय नहीं लेते हुए बात करेंगे आपकी राशि के लिए कैसा बीतने वाला है ये सप्ताह, आपकी राशि पर क्या असर देगा। ये जो राशिफल हम आपको बताएंगे आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। अब जिन लोगों को अपनी मून साइन यानी चंद्र राशि नहीं पता है वो क्या कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया हुआ है, वो है चंद्र राशि कैलकुलेटर का। उस कैलकुलेटर में सिर्फ आपको अपने सही सही बर्थ डिटेल्स डालने हैं, उसके बाद आपको अपनी चंद्र राशि पता लग जाएगी। तो अपनी चंद्र राशि पता लगाइए और अपने साप्ताहिक राशिफल का आनंद उठाइए। तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो में मकर राशि के जातकों के बारे में। इस सप्ताह चंद्रमा आपके षष्ठम भाव में होंगे और फिर सप्तम अष्टम भाव से होते हुए आपके नवम भाव में गोचर कर जाएंगे। सप्ताह की शुरुआत में आपके छठे भाव के स्वामी बुध की उपस्थिति चंद्र के साथ आपके छठे भाव में ही होने से आपको कार्यक्षेत्र में सफलता प्रदान करेगी। इस दौरान आप अपने रोजमर्रा की गतिविधियों को नियमित रूप से करते दिखाई देंगे, जिससे कार्यक्षेत्र पर आपकी कार्य क्षमता में बढ़ोतरी होगी। आर्थिक जीवन भी बेहद अच्छा रहेगा। हालांकि स्वास्थ्य जीवन के प्रति आपको थोड़ा अधिक सावधान रहना हो सकता है। इसके बाद चंद्रमा मकर राशि के सप्तम भाव के स्वामी होते हुए अपने ही भाव में विराजमान हो जाएंगे। इस दौरान प्रेमी और जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा। वह आपके प्रति अधिक चिंतित और सुरक्षित नजर आएंगे। साथ ही चंद्र की स्थिति रचनात्मक कार्य क्षेत्रों में जो जातक है उनको शुभ फल देगी। उन्हें इस समय अपनी कला और प्रतिभा का प्रदर्शन करने का भरपूर अवसर प्राप्त होगा। व्यापारी जातकों को भी बेहद शुभ फलों की प्राप्ति होगी। फिर सप्ताह के मध्य में चंद्रमा आपके अष्टम भाव में गोचर करेंगे, जिससे मकर राशि के जातकों को जीवन में कुछ बाधा उत्पन्न होती दिखाई देगी। हालांकि इस दौरान आपको अपने व्यवहार में कार्यों के प्रति पूरी तरीके से जो है ईमानदारी बरतनी होगी। इस समय आपके अष्टम भाव के स्वामी सूर्य आपके छठे भाव में विराजमान होंगे, जो शत्रु का भाव होता है। ऐसे में आशंका है कि आपके शत्रु आपके खिलाफ कोई बड़ी साजिश कर सकते हैं, इसीलिए आपको सावधान रहना पड़ेगा। आपको हर प्रकार के विवाद और झगड़े से भी खुद को दूर रखने की आवश्यकता होगी। आपको सलाह दी जाती है कि सरकार के विरुद्ध जाकर कोई भी कार्य न करें, नहीं तो आप स्वयं को बड़ी मुसीबत में फंसा सकते हैं।
सप्ताह का अंत मकर राशि के जातकों के लिए बेहद शुभ रहेगा, क्योंकि इस समय आपको अपने पिता की मदद से अपने कार्यस्थल व व्यापार में भरपूर सहयोग प्राप्त होगा। इससे पारिवारिक वातावरण में भी खुशहाली आएगी। कार्य क्षेत्र में आपको उन्नति करने के बहुत से अवसर प्राप्त होंगे। वहीं अपने व्यापार के विस्तार के बारे में सोच रहे व्यापारी जातकों को भी इस दौरान कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। कुल मिलाकर कहें तो चंद्र की स्थिति मकर राशि के जातकों के लिए सप्ताह के अंत में बेहद भाग्यवान साबित होगी। प्रेमी जातकों की बात करें तो आपके पंचम भाव के स्वामी शुक्र इस सप्ताह आपके प्रथम भाव में होंगे। साथ ही चंद्र भी की स्थिति भी आपकी राशि पर होने से प्रेमी जातकों को बेहद शुभ फलों की प्राप्ति होगी। आप दोनों इस सप्ताह एक दूसरे के प्रति बेहद समर्पित दिखाई देंगे, जिसका पॉजिटिव रिजल्ट आप दोनों के रिश्ते पर पड़ेगा। वहीं शादीशुदा जातकों के लिए ये सप्ताह थोड़ा मुश्किलों से भरा रहने वाला है। हालांकि आप दोनों अपने जीवन में आ रही बाधाओं को दूर करने के लिए तत्पर रहेंगे, जिससे आप दोनों का रिश्ता और अधिक मजबूत बन सकेगा। उपाय के तौर पर रोजाना शनि की होरा में शनि देव के बीज मंत्रों का जाप करें, इससे आपको इस सप्ताह अच्छे फलों की प्राप्ति होगी। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं 5 में से 3 स्टार।
तो अभी बताया हमने आपको कि 22 से 28 जून के बीच का जो ये 7 दिन है, क्या उथल-पुथल आपके जीवन में होने वाले हैं, किस तरह की चीजें आपको जो है झेलनी पड़ सकती हैं, क्या वो उपाय हैं जो आप करके अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं, किस तरीके से आपको अपने हफ्ते की प्लानिंग करनी है। उम्मीद करते हैं ये सारी जानकारियां आपको इस वीडियो के द्वारा जो है मिल गई होंगी और आपको काफी मदद भी देंगी अपने आने वाले समय को बेहतर बनाने में। बाकी जिन लोगों का जन्मदिन इस हफ्ते आता है उनको जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। जो भी तीज त्योहार हैं उन तीज त्योहारों की भी ढेर सारी शुभकामनाएं। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, इम्यूनिटी को स्ट्रांग बनाएं, जागरूक रहें। इन्हीं बातों के साथ मिलेंगे आपसे अगले हफ्ते। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और किसी का दिल मत दुखाइए। नमस्कार।